सबको नमस्ते। देखिए, झारखंड में नौकरी का भरोसा बहुत कम है और सीधा शब्द में यही कहें तो बहुत लंबा इंतज़ार करना कर, करना पड़ सकता है आप लोगों को, क्योंकि कल ही देखिए एजेंसी के लिए जो है चुनाव के लिए उसका नोटिफिकेशन जारी किया गया है। उसमें लगभग लास्ट दिसंबर तक डेट दिया गया है कि आप अप्लाई कर सकते हैं एजेंसी के लिए। उसमें से फिर सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन का कोई डेट नहीं दिया गया है। फिर जैसे ही उसमें से एजेंसी चुनाव करेगी, फिर उसको क्या क्या करना है वो बताएगी। उसमें ले जाके हमको लग रहा है कम से कम जनवरी फरवरी तक टाइम चल जाएगा, तब तक उपचुनाव आ जाएगा, ये उपचुनाव बोलते हैं सॉरी, पंचायत चुनाव आ जाएगा, तो उसमें भी करीब दो महीना का टाइम जाएगा। तो मिला जुला के यही कह सकते हैं कि 2022 का भी और फरवरी मार्च तक कोई वैकेंसी आने की संभावना अब नहीं लग रही है। और झारखंड जो है, यहाँ कहना मुश्किल है, यहाँ बिना आंदोलन का कुछ भी नहीं हो सकता है, बस सीधा शब्दों में यही कहा जा सकता है। और रही बात वैकेंसी की, तो वैकेंसी बहुत मुश्किल है आना। जहाँ तक कि कल का पेपर में ये दिया गया था कि उत्पाद सिपाही जो और स्पेशल ब्रांच जो रद्द किया गया है उसकी वैकेंसी जनवरी में आ सकती है, अनुमान लगाया गया था, लेकिन बहुत मुश्किल है क्योंकि पंचायत चुनाव जो है वो सर पे है और सरकार सबसे पहले पंचायत चुनाव पे ध्यान दे रही है और पंचायत चुनाव कराएगी भी। और जनवरी में संभव है, अगर जनवरी में पंचायत चुनाव होता है तो दो महीना तो उसमें निकल जाएगा। उसके बाद जाके आपका एजेंसी चुनाव होगा, फिर उसमें जेएसएससी को फिर नोटिफिकेशन वगैरह बनाने में कितनी वैकेंसी है वो विभाग भेजेगी, फिर अभी तक नियमावली में संशोधन भी होना है, वो भी नहीं हो पाया है, बहुत लंबा टाइम जाने वाला है। तो आप लोग बस एक ही काम कर सकते हैं, वो है पढ़ाई। <laughs> इसके सिवा कोई उपाय नहीं है, कुछ काम भी नहीं है, क्या कर सकते हैं। और Jharkhand Police वाले बच्चों, आप लोग बस यही कहेंगे, तैयारी कीजिए, खोरठा ग्रामर पढ़िए, और दूसरा कोई उपाय नहीं है। वैकेंसी आएगी, लेकिन यहाँ राजनीति जो है ना, वो राजनीतिक माहौल बना हुआ है और सरकार भी चाहती है कि जब तक ज्वाइनिंग हो तब तक इसका दूसरा चुनाव आ जाए 2024 का, इसलिए वो तुम ध्यान भी नहीं दे रही है और अपना बजट पे भी कंट्रोल करना चाहती है। अभी मान लीजिए अगर सिलेक्शन होता है आपका तो आप बिना वेतन का काम करेंगे नहीं, <laughs> ये भी बात है। तो यहाँ स्टूडेंट की भावना को नहीं देखा जा रहा है। जिस स्टेट में लगभग 55-57% सीट खाली हो, उस स्टेट में अगर बेरोज़गारी का ये हाल हो और सबसे बड़ा मुद्दा अगर चुनाव में बेरोज़गारी रहा हो, फिर भी ये हाल बना दिया हो, तो आप समझ सकते हैं राजनीति किस कदर यहाँ हावी हो चुका है। और कुछ किया भी नहीं जा सकता है, कोई भी पार्टी अच्छी नहीं है, बीजेपी भी वही हाल करके गई, जेएमएम आई तो उससे बदतर है। तो बस यही कहेंगे कि बस पढ़िए, दूसरा कोई उपाय नहीं है, जब एग्जाम आएगा तब दीजिएगा, लेकिन हाँ इंतज़ार करना पड़ेगा, दूसरा कोई उपाय नहीं है। बस इसलिए आए थे हम कि Jharkhand Police का वैकेंसी का बात जहाँ तक है तो वो अब देखिए जैसे संभावना था कि उसका नियमावली सुधर जाएगा, लेकिन वो तो अभी तक बना नहीं। अब देखिए क्या होता है, लेकिन Jharkhand Police का वैकेंसी आएगा, इतना तो श्योर है कि आएगा और 2022 में आएगा, लेकिन संभावना था कि नवंबर दिसंबर में ही आ जाएगा, लेकिन अब देखिए डेट बढ़ चुका है, तो अब क्या किया जा सकता है, झारखंड में कुछ भी हो सकता है।
अनिश्चितताओं का स्टेट है ये। तो बस लगे रहिए, जो आपको लगता है थोड़ा मोड़ा पढ़िए और सेंट्रल पे ध्यान दीजिए, जिनका एज है वो फॉर्म भरिए और एग्ज़ाम दीजिए सेंट्रल का, अदर स्टेट का भी दे सकते हैं, आपके लिए बेहतर होगा। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।